मित्रों, राजस्थान के JODHPUR में स्थित central arid zone research institute की सैर पर आपको ले चल रहे हैं, जिसे CAZARI के नाम से जानते हैं। भारत सरकार के द्वारा 1952 में इस अर्धशुष्क क्षेत्र में कृषि से संबंधित और वानिकी से संबंधित प्रजातियों के विकसित करने के लिए, संरक्षित करने के लिए ये एक उत्कृष्ट संस्थान स्थापित किया गया, जो अपने अनुसंधान के लिए आज विश्व स्तरीय अपनी पहचान रखता है। उसका विहंगम दृश्य जो डायरेक्टर ऑफिस है, उसके सामने फैली हुई सस्य श्यामला जो बागवानी है, बहुत सुंदर परिवेश, साफ सुथरा परिवेश और वानिकी के क्षेत्र में और कृषि की नवीन बीजों की प्रजातियों के विकसित करने में, दुग्ध क्रांति को बढ़ावा देने के लिए, पशु संरक्षण के लिए, मरुस्थलीय क्षेत्र की जो फ्लोरा एंड फौना है उसके विकास के लिए ये संस्थान प्रतिबद्ध है और नई-नई आधुनिक खोजें नित्य प्रति यहाँ के वैज्ञानिक करते रहते हैं। आप ये देख रहे हैं इसका हरा भरा परिसर। आज इसी संस्थान के विजिट के लिए जवाहर नवोदय विद्यालय बाड़मेर के विद्यार्थी यहाँ पर आए हुए हैं। CAZARI पहुँचने पर हमारा साक्षात्कार होता है डॉक्टर जेपी सिंह साहब, जो बहुत ही सीनियर साइंटिस्ट हैं, और उनके साथ डॉक्टर आर के दवे साहब। इन दोनों महान विभूतियों के नेतृत्व में सबसे पहले इंफॉर्मेशन सेंटर पर हमें ओरिएंट किया जाता है। विज्ञान ज्योति के कार्यक्रम के अंतर्गत जवाहर नवोदय विद्यालय बाड़मेर के विद्यार्थी और स्वामी विवेकानंद मॉडल स्कूल पचपदरा के विद्यार्थियों का ये संयुक्त शैक्षिक कार्यक्रम है। दोनों विद्यालय के विद्यार्थियों को इस संस्थान को देखने, समझने और यहाँ से लाभान्वित होने का एक विशेष मौका। अब हमारी यात्रा चालू होती है संस्थान की विजिट पर। विद्यालय की जो गर्ल्स स्टूडेंट हैं, CAZARI में स्थित जो रिसर्च सेंटर हैं, उन पर विभिन्न पौधों की प्रजातियों के बारे में, बीजों के बारे में, उनके संरक्षण के बारे में, मरुस्थलीय क्षेत्र के फ्लोरा एंड फौना के बारे में सारी जानकारियाँ प्राप्त करती जा रही हैं। अब हम चलते हैं संस्थान के भीतरी क्षेत्र में। CAZARI एक बहुत विस्तृत क्षेत्र में फल में विकसित है और इसका विस्तार लगभग 750 हेक्टेयर क्षेत्र में। ये पॉली हाउसेज आपके सामने हैं, जहां हमारी मुलाकात होती है महाराज सिंह साहब से, जो सीनियर साइंटिस्ट हैं, और इसके बारे में वो बच्चों को ओरिएंट करते हैं। विभिन्न प्रकार की जो प्रजातियां हैं उनका कैसे इस पॉली हाउस में विकास किया जाता है, हाइड्रोपोनिक्स कृषि के बारे में डॉक्टर महाराज सिंह साहब बतलाते हैं।
डेजर्ट बोटनिकल गार्डन के मुख्य द्वार पर हमारे साथ हैं डॉक्टर जेपी सिंह साहब, जो बहुत ही सीनियर साइंटिस्ट हैं और अभी वो अपने सेवा काल के अंतिम पड़ाव पर हैं, लेकिन उसी उत्साह के साथ हम सबका उन्होंने स्वागत किया और बहुत अच्छे तरीके से बच्चों को उन्होंने ओरिएंट किया संस्थान के बारे में, संस्थान की सेवाओं के बारे में। बहुत दमखम और उत्साह के साथ समर्पित व्यक्तित्व डॉक्टर जेपी सिंह साहब। डॉक्टर जेपी सिंह साहब के साथ हम चलते हैं बोटनिकल गार्डन की सैर पर। सभी बच्चे हमारे साथ हैं। डॉक्टर सिंह बहुत उत्साह के साथ एक एक प्लांट की विशेषताओं के बारे में, उनके मेडिसिनल वैल्यू के बारे में, उनके सभी गुणों के बारे में विस्तार से बतलाते हुए बहुत ही इंटरेक्टिव सेशन, विद्यार्थियों ने भी पर्याप्त रुचि ली है और एक एक पौधों के बारे में जितना विस्तार से आपने बतलाया है उसके लिए बहुत बहुत साधुवाद। प्रत्येक पौधे के औषधीय गुणों के साथ साथ एक एक पौधे के बायोलॉजिकल डिटेल, बोटनिकल नाम, साथ में सामने आप देख रहे हैं गूगल वृक्ष का पौधा जिससे गूगल निकाला जाता है, जो बहुत ही रेयर किस्म की स्पीसीज है, जिसको डॉक्टर सिंह ने अपने बोटनिकल गार्डन में उगाया है, उसके बारे में बतलाते हुए। इसी प्रकार अब आगे हम देखते हैं बहुत से प्रकार के कैक्टस, कैक्टस की ढेर सारी प्रजातियां इस इंस्टीट्यूट में हैं। CAZARI में ढेर सारे ऐसे कैक्टस की प्रजातियों को देखने का मौका, बहुत सुंदर उनमें खिले हुए पुष्प, अच्छी आकर्षक बनावट, कांटों के बावजूद भी उनमें एक सम्मोहक सा आभास। देखिए बहुत सुंदर पौधे और उनमें पुष्प निकले हुए हैं। विभिन्न प्रकार के कैक्टस की प्रजातियों को आप यहाँ देख सकते हैं। विद्यार्थियों ने बहुत रुचि से एक एक पौधे के बारे में जानकारी प्राप्त की। विभिन्न तरह के कैक्टस को देख करके उत्साहित हैं और प्रफुल्लित हैं। नवोदय विद्यालय के विज्ञान ज्योत से जुड़े हुए सभी विद्यार्थी, सभी बालिकाएं और डॉक्टर सिंह ने उनकी जिज्ञासा को और भी परवान दिया है। तरह तरह के प्रश्न पूछते हैं और इन कैक्टस के बारे में जो जानकारी उन्होंने प्राप्त की है उसको साथ साथ वो नोट करते जा रहे हैं, जिससे विज्ञान ज्योत की रिपोर्ट को भी वो लिख सकें। ढेर सारे कैक्टस की प्रजातियां आप देख रहे हैं और ऐसी नवोदय विद्यालय की बालिकाएं जो बहुत ही जिज्ञासु हैं और इन पौधों के बारे में जानना चाहती हैं, उनको भी आप अपने सामने देख रहे हैं। सामने आप देख रहे हैं साजी, जिससे कि खार निकाला जाता है और जो नमकीन इंडस्ट्रीज के रूप में, पापड़ इंडस्ट्रीज के रूप में काम आने वाला एक मुख्य घटक है। अब हम चलने की बारी है और सभी साथियों से विदा लेते हैं। डॉक्टर सिंह, डॉक्टर दवे का आभार व्यक्त करते हैं। धन्यवाद। फिर से मिलेंगे।